आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद haryana में सियासी हलचल तेज हो गई है। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी द्वारा कल देर रात तमाम bjp मंत्रियों और विधायकों की बैठक बुलाई गई। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कृषि मंत्री कंवरपाल गुर्जर। सर, कल की बैठक का जिक्र करें, आनन फानन में जो है वो बैठक बुलाई जाती है, देर रात तक ये बैठक चलती है। बैठक में किस रणनीति पर जो है वो चर्चा की गई और जो तमाम मुद्दे हैं जो पाइपलाइन में हैं उनको किस तरीके से सिरे चढ़ाने की कोशिश जो है वो की जाएगी?
देखिए, जब चुनाव की घोषणा आएगी तो स्वाभाविक सी बात है ना जी, कभी भी होगी चुनाव की घोषणा तो ऐसे ही मुख्यमंत्री जी बुलाएंगे मंत्रियों को और विधायकों को, तो वही एक सामान्य प्रक्रिया है। तो मुख्यमंत्री जी ने बुलाया और सबको कहा कि सबके सब जुटेंगे काम में। तो मैं समझता हूँ इसमें कोई नई बात नहीं है, हमेशा से ऐसे ही होता होगा। जब दूसरी सरकारें होती होगी तब भी ऐसे ही होगा, हमारी सरकार है तब भी ऐसे ही है। और चुनाव की घोषणा होने से कुछ कामों में हमारे बाधा तो आई है निश्चित तौर से, जो काम प्रोसेस में थे। जैसे सबसे बड़ी दिक्कत हमें आई है, जो हम किसान को दो हज़ार रुपये प्रति एकड़ दे रहे थे, अभी तक चालीस परसेंट किसानों को हम दे चुके, दे, दे दिया था हमने। हमने तीन दिन में ही इतना काम कर लिया था कि तीन दिन में हमने चालीस परसेंट किसानों के लिए जो उसका डाटा था वो तैयार कर लिया और हम चालीस को दे दिया। लेकिन सारा मामला प्रोसेस में था। अगर मैं समझता हूँ कि पाँच दिन बाद अगर आचार संहिता होती तो हम सारा सारा पूरा कर लेते, तब तक सारे किसानों के आने वाले तीन दिन में हम लगभग लगभग सारा पैसा किसानों खाते में डाल देते हैं। लेकिन अब आचार संहिता तो देखिए, वो तो चुनाव आयोग का निर्णय है। और भी कुछ ऐसे निर्णय हैं जो बिल्कुल प्रोसेस में थे, जैसे कुछ ही घंटों के बाद ही जिन लोगों जो होने वाले थे तो वो सारे के सारे अब रुक गए हैं। लेकिन काफ़ी कुछ काम उनका है गया, निश्चित तौर से वो होंगे। और अब जो काम हमने किए हैं तो उनको और अच्छे तरीके से, जो मतलब जिस चीज़ का कोई टेंडर हो गया है वो वर्क लाट हो गया तो वो स्पीड के साथ काम होगा।
मूल मंत्र क्या दिया गया, किस विचार के साथ, किस तहजी तर्जे पर जो है वो जनता के बीच में जाएंगे तमाम?
एक ही मूल मंत्र है और वो है विकास, विकास, विकास और विकास। हम विकास पे ही चर्चा करेंगे। देखिए, हमने दस साल में जो काम किए हम केवल उस पर डिबेट करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि कांग्रेस भी अपने काम बता दे कि उसने क्या किया, पिछले दस साल में क्या काम किया, और जो काम हमने किए हम उनको बताएंगे। हम दावे के साथ कहते हैं हमने कांग्रेस से दस गुना ज़्यादा काम किए, हमने बिना भेदभाव के काम किए, हमने पूरे haryana के डेवलपमेंट के लिए काम किया, कोई ऐसा नहीं किसी एक, एक ज़िले के लिए काम किया, हमने सारे haryana के लिए काम किया। अभी आप आरटीआई लगाए के आप पत्रकार हैं, आप पूछ लें उन दस सालों में किस किस ज़िले में कितना कितनी राशि खर्च हुई, और हमारे पे भी दे, हमारी भी आरटीआई लगाएं आप और हमारी भी जानकारी लेंगे हमारे टाइम में किस कितनी खर्च हुई, तो आप देखोगे कि एक कर सौ का फर्क मिलेगा आपको खर्चों में। मतलब जो उनके चेते थे वहाँ कितने खर्चे हैं, जो उन, जिनसे उन राज थे वहाँ क्या हालात हैं। आप हमारा देखोगे तो हमारे ऐसे भी जिले मिलेंगे जहाँ हमारा एक भी विधायक नहीं है, लेकिन जब राशि खर्च करने की बात आएगी तो वहाँ भी आपको बराबर दिखाई देगी। बल्कि कई जगह तो आपको ऐसा भी लगेगा कि शायद ज़्यादा भी खर्च कर दिए, क्योंकि जो माननीय प्रधानमंत्री जी का विजन था तो माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक बात कही थी कि भाई देश में जो जिले पीछे रह गए उनके लिए अलग से काम करो, और पूरे देश में जिन जिलों की बात हुई तो उनमें मेवात जो था वो सबसे मतलब, और जो देश के जिले थे उनमें haryana में मेवात पीछे था। हमने मेवात के लिए अलग से काम किया, भले ही हमारा विधायक ना हो, लेकिन हमने काम किया, क्योंकि अगर देश को नंबर वन बनाना तो सारों को डेवलप करना है। जो टारगेट माननीय नरेंद्र मोदी जी ने दिया कि दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को एक विकसित राष्ट्र बनाना, तो अगर विकसित राष्ट्र बनाना फिर तो सारे ही बनाना पड़ेगा ना जी, सारे के लिए काम करना पड़ेगा। हमने सारे के लिए काम किया और निश्चित तौर से उसका लाभ भी हमें सारे के सारे में मिलेगा।
मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कांग्रेस से तेरह सवाल जो हैं वो पूछे थे, जिसके बाद नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा का जो है वो जवाब आता है। उनका सीधे तौर पर कहना होता है कि एक अक्टूबर को जनता इन सवालों के जवाब देगी और साथ ही उन्होंने कहा कि अक्टूबर चार भारतीय जनता पार्टी प्रदेश से बाहर।
<laughs> अब चौधरी साहब दस साल तक इस प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, तो मेरे ख्याल एक आधे सवाल का जवाब तो दे ही देना चाहिए था। तेरह का नहीं देते, तीन का दे देते, पर लेकिन जवाब है नहीं। अब बयान को इसी प्रकार से बदल के बोलेंगे, कोई जवाब नहीं है। जब विकास की बात होगी ना और जब हम अपने टांकड़े रखेंगे तो मैं दावे के साथ कह रहा कि कांग्रेस दसवें हिस्से में भी कहीं जवाब देने की स्थिति में नहीं है। हम दावे के साथ कह रहे हैं कि जब हम अपने काम रखेंगे उनका दसवां हिस्सा भी काम नहीं किया, और किया तो पक्षपातपूर्ण किया, अगर कहीं डेवलपमेंट की तो पक्षपातपूर्ण की, हम रखेंगे। और मैंने आपसे भी निवेदन किया, आप पत्रकार हैं, आप भी जनता को बताओ।
आज काफ़ी महत्वपूर्ण कैबिनेट की मीटिंग होने जा रही है, इसको लेकर काफ़ी सबकी निगाहें हैं। खास तौर पर यदि हम आ, कच्चे कर्मचारियों का जिक्र करें, उनकी जिस तरीके से आस जो थी बंद बांधी थी, उस आस पर क्या कोई अंतिम फैसला आज की इस कैबिनेट में लिया जा सकता है और विधानसभा सत्र की तारीखों पर आज मुहर लग सकती है?
देखिए, वो निर्णय हमने ले लिया, जहाँ तक मेरी जितनी मेरी वो है मैं समझता हूँ उसमें कोई दिक्कत नहीं है। वो अब जो भी नियम है कि वो विधानसभा में पास करना तो विधानसभा में पास कर देंगे। मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि शायद कोई अड़चन ना आए उसमें, लेकिन फिर भी जो कानूनविद है उनकी भी राय लेंगे, तो मैं समझता हूँ कोई दिक्कत उसमें नहीं आएगी।
विधानसभा सत्र की तारीखों पर खैर मुहर तो कैबिनेट की मीटिंग में लगनी है, लेकिन इसके अलावा और कौन कौन से ऐसे मुद्दे रहने वाले हैं जिन पर खास तौर पर तवज्जो जो है वो सेशन में दी जाएगी?
नहीं, देखिए उसी टाइम विषय आएंगे, अब किस किस विषय पे है। मान लीजिए जो कैबिनेट ने पास किया उसको विधानसभा में पास कराना जरूरी है। मतलब सेस कैबिनेट जो भी पास करती है वो छोटा हाउस है, तो क्योंकि हम तीन सौ पैंसठ दिन हाउस नहीं चला सकते, तो हाउस तो टाइम टाइम पे चलेगा, तो कैबिनेट फैसले लेती है। लेकिन कैबिनेट की ताकत जो है निर्णय लेने की, उसको कैबिनेट को वो सारे निर्णय हाउस के सामने लेके जाने पड़ेंगे। परमिशन उसकी हाउस देगा, जो सर्वशक्तिमान है वो हाउस है, कैबिनेट नहीं है। कैबिनेट निर्णय लेगी उसी के भी आप पे, लेकिन तब जो निर्णय लिए उन निर्णय को लेके हाउस के सामने जाएगी। पास तो हाउस ही करता है।
एक अंतिम सवाल सर, आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद से लगातार राजनीतिक दलों के नेताओं द्वारा, जो मौजूदा समय में विधायक भी हैं, उनके द्वारा इस्तीफों का दौर जो है वो शुरू हो चुका है। एक दल से दूसरे दल में शामिल होने की कवायद जो है वो शुरू हो चुकी है। तो ऐसे में यदि कोई भी राजनीतिक दल है, उसके अपने जनाधार पर इसका कितना फ़र्क पड़ता है? क्योंकि जो आदमी पहले से ही अपने दावेदारी जो है वो अपनी राजनीतिक दल में, राजनीतिक दल के अंदर जो है वो पेश करता है, अचानक से किसी अन्य पार्टी के आने के व्यक्ति के आने से कितना फ़र्क जो है वो राजनीतिक दल के अंदर पड़ता हुआ दिखता है?
देखिए, जनता के ऊपर निर्भर है। कई बार जो लोग दल बदल वगैरह करते हैं वो बिल्कुल जीरो भी होते हैं, लोग बिल्कुल लाइक नहीं करते। कई बार कुछ लोग ऐसे भी होते हैं वो सफल भी होते हैं। अब ये कोई निश्चित फार्मूला नहीं है कि हम किसी एक फार्मूले पर चल सकें। हमने बहुत लोग देखे जो दल बदल करने के बाद सफल भी है। अब कारण होते हैं, कुछ लोग कुछ कारणों की वजह से पार्टी छोड़ते हैं, तब मेरा ख्याल है लोग नाराज़ नहीं होते। वो देखते हैं कि भाई इनको बिल्कुल नज़रअंदाज किया जा रहा था, इनकी बात सुनी नहीं जा रही थी, तो इसलिए इन्होंने पार्टी छोड़ दी। कुछ लोग होते हैं कि केवल चुनाव को देख के दल बदल करते हैं, तो मैं समझता हूँ लोग ज़्यादातर उनके खिलाफ जाते हैं। अब ये कोई निश्चित फार्मूला नहीं है कौन सफल होता है कौन असफल होता है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ कृषि मंत्री कंवरपाल गुर्जर, जिन्होंने बड़ी ही मुखरता के साथ हर सवाल का जवाब दिया। चंडीगढ़ से कैमरा पर्सन विशाल गुलाटी के साथ रवि चंदेल, SuryaSamachar.